नमस्कार दोस्तों, कुक रियन चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आपके और आपके बच्चों की शाम की छोटी सी भूग के लिए फटा फट से बनने वाले छोटे से पिज़ा इंग्रीडियेंट्स देख लेते हैं हम बारी कटेवे शिम्डा मिर्च, बारी कटेवे टमाटर, कद्दुकस की अवा चीज, बारी कटेवे प्याज, पिज़ा सोस, कुछ मने को बिस्किट, और गेनो चीली फ्लेक्स को मिक्स कर लिया है, मिक्स जह बना ली है मैंने सबसे पहले हम पिज़ा सोस लगा लेंगे सब बिस्किट पर ध्यान से, बिस्किट तूट नहीं जाए, थोड़ा ध्यान से लगाना आप अब हम एक एक करके तीनों वेजी अच्छे से डाल लेंगे इन पर त्यान से, वनेको बिस्किट आप पीजा फ्लेवर के भी ले सकते हैं, अगर अवेलेबल है तो लास्ट में चीज डालने के बाद में उसके उपर हम डाल लेंगे, मिक्सड हर्ब, चीली फ्लेक्स और और अरगनू इस तरह से सारे बिस्किट के उपर टॉपिंग्स लगा के हम तयार कर लेंगे उसको यह ग्रीस की हुई प्लेट ली मैंने और उसके उपर जितने भी यह तयार किये थे बिस्किट को ले लिए एक कड़ाई में नमक गहम कर लिया था पहले मैंने 10 मिनिट तक फिर उस नमक के उपर आपको रिंग या चोटी सी कटोरी रखे और इस प्लेट को अच्छी तरह से और इसको ढग दीजिए और आज दीमी कर लीजिए और आट से दस मिनिट के बाद में तयार हो गए हैं आपके मेनी पीज़ा तो आप इसको आज ही जरूर ट्राइक करिए और जब भी आपके गर में बच्छों की पार्टी है उस दिन भी इसको फटा-फट से बना लीजिए हुआ हुआने हुआ है अवयgen बच्छों कर दोस में थता है लाना है उसको हुआ है